विंटर्स अपने चरन सीमा पे है और मैं जबलपूर आप पहुंचा हूँ अब यहां से चार घंटे का सफर तै करते हुए काना राष्ट्रे उद्यान की और निकल पड़ा हूँ क्योंकि मैंने एक बजेट होटेल आनलाइन बुक किया था इसलिए मुझे अब घवराहट होने लगी थी कि ये कैसा होगा हम बंजर नदी पार करते हुए मोटेल चंदन आप पहुंचे जब होटेल पर एक अच्छा बगीचा देखकर मैं राहत महसूस कर रहा था मुझे बताया गया कि होटेल वालों ने मुझे अपने सबसे अच्छे कमरे में अफग्रेड कर दिया है अब यहां से मुझे अपने चारों और काना के जंगलों का एक शांदार व्यू मिल रहा था आप नहीं जानते हैं कि रात के सननाटे में यहां क्या होता है शुरू में मेरा प्लैन यहां दो दिन बिताने का था लेकिन एक ऐसी घटना के कारण मैंने यहां एक सब्ता बिताया इस जादूई जगा से सभी कहानियों को आपके साथ शेयर करने के लिए और इंतजार नहीं कर सकता इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं आपसे मिलता हूँ सफारी में